भी और वनडे की टीम दोनों अनाउंस हो गई हैं पिछले कुछ दिनों से। खास तौर से दो तीन दिन से बड़ा डिबेट चल रहा था कि भारत के अगले टी ट्वेंटी कप्तान कौन है। वर्ल्ड कप के बाद तो Hardik Pandya थे, लेकिन ये दो दिन से नया डिबेट आया, क्या Suryakumar Yadav को दे सकते हैं, क्योंकि शायद जो आपकी अब मैनेजमेंट है वो चाहती है कि ऐसा प्लेयर हो जिसको इंजरीज या फिर वर्क मैनेजमेंट के कारण स्किप ना करना पड़े। भारत की टीम का ऐलान हो गया है और टी ट्वेंटी के वाकई में आपको नए कप्तान मिल गए हैं। हालांकि इससे पहले Suryakumar Yadav भारत की कप्तानी कर चुके हैं, पर वो हमेशा स्टैंड इन कैप्टन होते थे। सो एक तरह से इंडियन सिलेक्टर्स ने जो बेटन है टी ट्वेंटी कप्तानी की, वो rohit sharma से Suryakumar Yadav को दे दी है। Suryakumar Yadav भारत के टी ट्वेंटी कप्तान हैं। Sri Lanka दौरे के लिए टीम का अनाउंसमेंट हो गया है। Hardik Pandya अब दोनों ही फॉर्मेट्स में, यानी कि टी ट्वेंटी में भी और वनडे में भी Leadership Role में नहीं है। और जब मैं कहता हूं Leadership Role, Leadership Role का मतलब है अ, कप्तान या फिर वाइस कैप्टन। मैं फटाफट सबसे पहले आपको अ, बड़े पॉइंट्स बता दूं। एक ये कि Suryakumar Yadav captain है टी ट्वेंटी टीम के और अ, Hardik Pandya वाइस कैप्टन भी नहीं है। जाहिर तौर पर Hardik Pandya को उन्होंने जब कप्तानी नहीं दी तो वाइस कैप्टन भी नहीं बनाया। अ, वाइस कैप्टन बनाया गया है टी ट्वेंटी में shubman gill को, और shubman gill ही आपके वनडे के भी वाइस कैप्टन है। कॉन्ट्ररी टू जो लोग कह रहे थे कि केएल राहुल को कप्तानी दी जाएगी, वो तो खैर rohit sharma और विराट टीम में ही आ गए, लेकिन केएल राहुल वाइस कैप्टन नहीं है। सो shubman gill दोनों फॉर्मेट्स में भारत के वाइस कैप्टन हैं। टी ट्वेंटी में भारत के कप्तान Suryakumar Yadav हैं और वनडे में rohit sharma और विराट दोनों टीम में हैं, तो rohit sharma कप्तान है। मैं फटाफट सबसे पहले टीम आपको बता देता हूं। पहले मैं आपको टी ट्वेंटी की टीम बताता हूं। Suryakumar Yadav कप्तान, shubman gill vice captain, यशस्वी जायसवाल। अब ये न्यू लुक, शायद ये टीम आपको आ, बता रहे हैं कि आगे चलकर जो हमारा कोर है टी ट्वेंटी का वो क्या होगा। आ, Suryakumar Yadav captain, shubman gill vice captain, Yashasvi Jaiswal, Rinku Singh, Riyan Parag हैं टीम में। हालांकि रियान पराग को जो मौका मिला था अभी, आ, उन्होंने उसका कुछ किया नहीं, बट सिलेक्टर्स ने उनको मौका दिया है। रियान पराग हैं इस टीम में। Rishabh Pant wicket keeper, Sanju Samson wicket keeper, यानी कि जो दो टी ट्वेंटी के विकेट कीपर इस वक्त भारत की राडार में हैं, इस टीम में हैं, वो है rishabh pant और sanju samson. Hardik Pandya team में है टी ट्वेंटी की, Leadership Role में नहीं, ना कैप्टन ना वाइस कैप्टन। शिवम दुबे हैं, शिवम दुबे वर्ल्ड कप का हिस्सा भी थे। अक्षर पटेल हैं, वॉशिंगटन सुंदर टीम में वापस आ गए हैं और आई थिंक जिम्बाब्वे में जो उन्होंने परफॉर्म किया उसका रिवॉर्ड उनको मिला है। रविंद्र जडेजा की जगह जो ऑलराउंडर वाली थी ना, वो अब आपने वॉशिंगटन सुंदर को दे दी है। रवि बिश्नोई हैं, यूजी चहल नहीं है, रवि बिश्नोई हैं, अर्शदीप सिंह हैं, खलील अहमद हैं और मोहम्मद सिराज हैं। यानी कि बुमराह नहीं है, मतलब अगर आप वर्ल्ड कप के लिहाज से जो मोटा मोटा मुझे याद आता है, rohit sharma, virat kohli, जडेजा ने तो रिटायरमेंट ले ली टी ट्वेंटी से, बुमराह नहीं है इस टीम में, मुझे कुलदीप यादव भी नहीं दिख रहे इस टीम में, एज ऑफ now यूजी चहल भी नहीं दिख रहे। तो ये भारत की टी ट्वेंटी की टीम है। रियान पराग के लिए बहुत बड़ा मौका है, लेकिन Hardik Pandya, मतलब Hardik Pandya मैं कहूंगा रोलर कोस्टर चल रहा है ना, कभी ऊपर कभी नीचे, कभी ऊपर कभी नीचे। मतलब वर्ल्ड कप के बाद वो हीरो थे और परफॉर्मेंस भी उनकी जबरदस्त थी, ऐसा नहीं है। वर्ल्ड कप इंडिया ने जीता और उसमें Hardik Pandya एज ऑलराउंडर की जबरदस्त कंट्रीब्यूशन थी। बट अचानक से ये जो नया जो पैगाम कह लीजिए, नई सोच कह लीजिए, उसके मुताबिक एक फिट कप्तान चाहिए तो suryakumar yadav, यानी कि जो अगला टी ट्वेंटी भारत में होना है 2026, उसके लिए as of now front runner suryakumar yadav है, क्योंकि वो आज कप्तान है। अनलेस अनटिल कुछ बहुत खराब चीज हो जाए तो suryakumar yadav ही आपके अगले डेढ़ साल, पौने दो साल टी ट्वेंटी में कप्तान रहेंगे। अब मैं आता हूं वनडे टीम में, और बड़ी अच्छी बात यह है कि जो gautam gambhir ने कहा कि भाई मेरी पहली सीरीज है, मैं वनडे चैंपियंस ट्रॉफी जो फरवरी मार्च में होनी है उसकी स्कीम बनाना चाहता हूं, उसकी प्लान बनाना चाहता हूं, उसका विजन बनाना चाहता हूं, तो मुझे rohit sharma, virat kohli चाहिए थे, ना सिर्फ खेलने के लिए, बट एक होता है ना आप टीम का कॉमन गोल है, तो rohit sharma और virat kohli दोनों अवेलेबल है। That is good news. rohit sharma कप्तान है आपके वनडे के, shubman gill vice captain है, जो मैं आपको पहले भी कह रहा था, जो कयास आ रहे थे, जो बातें आ रही थी कि केएल राहुल भारत के वनडे कप्तान होंगे अगर rohit sharma नहीं है। रोहित तो आ गए, लेकिन वाइस कैप्टन कौन है? shubman gill. virat kohli, KL Rahul as wicket keeper one day team में है, बट Leadership Role में नहीं है। अगेन इस पर भी चर्चा करेंगे कि आ, क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है। rishabh pant भी विकेट कीपर हैं, सो वनडे टीम में भी दो विकेट कीपर हैं, केएल राहुल हैं, rishabh pant हैं, shreyas iyer भी हैं। अब shreyas iyer का कॉन्ट्रैक्ट नहीं था, बट shreyas iyer ने एज कप्तान जो कोलकाता के लिए जो उनकी परफॉर्मेंसेस थी, आई थिंक gautam gambhir का भी नज रहा होगा, तो shreyas iyer अपनी जगह राइटफुली अर्न करते हैं वनडे टीम में। वर्ल्ड कप आप याद कीजिए जो 2023 का था, shreyas iyer ने कुछ आउटस्टैंडिंग पारियां खेली थी, तो shreyas iyer टीम में वापस आ गए। शिवम दुबे वनडे टीम में भी हैं। शिवम दुबे को वनडे टीम में भी जगह मिली है क्योंकि Hardik Pandya ने वनडे जो सीरीज है उसको स्किप करने का मन बनाया था। कुलदीप यादव हैं वनडे टीम में, मोहम्मद सिराज हैं, वॉशिंगटन सुंदर हैं, अर्शदीप सिंह है, रियान पराग को वनडे टीम में भी जगह मिली है और ये आई थिंक उनके लिए एक बड़ा प्लस है। अक्षर पटेल, खलील अहमद और हर्षित राणा भी टीम में हैं। हर्षित राणा आईपीएल कहां से खेलते थे? कोलकाता से। कोलकाता के मेंटोर कौन थे? gautam gambhir, और आज gautam gambhir इंडिया के कोच है। बट इससे पहले भी आई थिंक हर्षित राणा को देखा जा रहा था। सो uh, मैं फटाफट आपको main points, Suryakumar Yadav captain T twenty में, हार्दिक वाइस कैप्टन भी नहीं है, टी ट्वेंटी के वाइस कैप्टन है shubman gill. वॉशिंगटन सुंदर को मौका मिला है, बाहर से जो मतलब जो लड़के रवि बिश्नोई दोबारा वापस आए हैं। आ, उसके अलावा वनडे में विराट और रोहित दोनों अवेलेबल हैं। रोहित कप्तान है और वनडे में भी के राहुल टीम में है, shreyas iyer भी टीम में है, but vice captain shubman gill है, के राहुल नहीं है। तो ये आपके बड़े पॉइंट्स हैं। चर्चा तो करेंगे और आप लोग भी मुझे लगता है अपने सवाल लेकर आए, क्योंकि एक तरह से आज रात जो एजेंडा है, अब से 20 मिनट के बाद, 15 मिनट के बाद, हम उसको आज का एजेंडा कम क्वेश्चन आंसर सेशन के तौर पर करना चाहते हैं, जिसमें आप भी अपनी राय रखें, आप भी अपने सवाल रखें। आइए आप बताइए, आप इस सोच से इत्तेफाक रखते हैं? क्या आपके लिहाज से Suryakumar Yadav कप्तान होने चाहिए थे या Hardik Pandya? क्योंकि Hardik Pandya से भी जो जो मांगा गया था और उन्होंने किया। So I am sure Hardik Pandya भी इस वक्त सोच रहे होंगे कि मेरे साथ ये सब क्या हो रहा है। हालांकि Suryakumar Yadav चूंकि अब कप्तान हैं और उनकी परफॉर्मेंस भी जबरदस्त थी। I think Suryakumar Yadav भी अब अपने आप को उस रोल में देख रहे हैं जहां पर इंडियन cricket उनको लीडरशिप के तौर पर देख रही है। हालांकि Suryakumar Yadav को यह जरूर एहसास होना चाहिए, वनडे टीम में उनको जगह नहीं मिली है, या तो उन्होंने ब्रेक लिया है, बट अगेन वनडे टीम में Suryakumar Yadav नहीं है, उसमें shreyas iyer और के राहुल की वापसी है, शिवम दुबे भी हैं, रियान पराग को भी मौका मिला है। तो टीम, कुछ लोग कह रहे हैं जी फटाफट से टीम बताएं, क्योंकि I am sure ये दस हजार लोग हैं, इनमें से कुछ अभी अभी आए हैं। मैं फटाफट दोनों टीम्स बोल देता हूँ। पहले T twenty, Suryakumar Yadav captain, Shubman Gill vice captain, Yashasvi Jaiswal, Rinku Singh, Riyan Parag, Rishabh Pant wicket keeper, Sanju Samson wicket keeper, Hardik Pandya, Shivam Dube, Axar Patel, Washington Sundar, Ravi Bishnoi, Arshdeep Singh, Khaleel Ahmed, Mohammed Siraj. This the T twenty और one day team. Rohit Sharma captain, Shubman Gill vice captain, Virat Kohli, K Rahul, Rishabh Pant, Shreyas Iyer, Shivam Dube, Kuldeep Yadav, Mohammed Siraj, Washington Sundar, Arshdeep Singh, Riyan Parag, Axar Patel, Khaleel Ahmed, Harshit Rana. और जो एक चीज मुझे आ, इस टीम को देखकर I think मेरे लिहाज से ना Hardik Pandya आज शायद अपने आप को सबसे बदकिस्मत काउंट करेंगे, because India की कप्तानी उनसे ले ली गई, उनको वाइस कैप्टन भी बनाया गया। दूसरा मुझे ये लग रहा है, अगर आप दोनों टीमों का स्ट्रक्चर देखें, शिवम दुबे और रियान पराग टी ट्वेंटी तो ठीक है, उनको वनडे में भी रखा गया है। वनडे में Hardik Pandya ने ब्रेक मांगा होगा। आ, शिवम दुबे और रियान पराग वनडे टीम में भी, इसका मतलब क्या है? क्या ये Hardik Pandya को भी एक मैसेजिंग है, उनको मैसेज दिया जा रहा है कि वनडे में भी आपका बैकअप हम तैयार कर रहे हैं एज ऑलराउंडर? तो ये कई चीजें हैं, बट जैसे मैंने कहा Hardik Pandya very unlucky, performance जबरदस्त थी वर्ल्ड कप में यार, जिताने में उनका सहयोग था, कंट्रीब्यूशन थी, और I think वो नेक्स्ट कप्तान थे। बट अब जो अजीत अगरकर और gautam gambhir की सोच मैच कर गई कि मुझे वो कप्तान नहीं चाहिए टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जिसको वर्कलोड मैनेजमेंट या जिसको फिटनेस इश्यूज हों, तो उन्होंने कहा जी Suryakumar Yadav के साथ जाएंगे।
बोर्ड की सोच के बिना तो खैर किसी भी चीज़ पर मोहर लग नहीं सकती। सो BCCI ने भी आई थिंक इनकी सोच के साथ जाने का फैसला किया है। तो एक काम करते हैं, ये टीम तो आपने देख ही ली, ठीक दस मिनट है आपके पास, uh, आप अपनी अपनी राय बनाएं, तब तक राय बनाएं, पॉइंट्स लिख लीजिए, क्योंकि अभी जो आज रात आठ बजे आज का एजेंडा है, प्लस उसको हम क्वेश्चन आंसर सेशन में तब्दील कर देते हैं। आइए आप सिलेक्शंस पे, कप्तानी पे जो मेन पॉइंट्स हैं उस पर अपनी राय रखें। यूजी यूजी चहल नहीं है, जैसे फॉर एग्जांपल रवि बिश्नोई हैं टी ट्वेंटी टीम में, तो ये सारी चीज़ों पर आप अपनी राय रखें जो मेन पॉइंट्स हैं। दोबारा से उस पर बात करते हैं, उस पर चर्चा करते हैं। और आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और Sports Tak को सब्सक्राइब करें। रात आठ बजे हम और आप आमने सामने।